दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूले my photography channel को और बेल आइकन को दबाओ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनोज और आप देख रहे हैं my photography channel. दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हमारे जो डी एस एल आर कैमरे रहते हैं उनमें शार्प फोटोज़ कैसे ले। मेरे पास कुछ पॉइंट्स है, मैं वो पॉइंट्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो पहला पॉइंट है कि अगर आप डी एस एल आर से फ़ोटो ले रहे तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा से ज़्यादा वाला शटर स्पीड आप यूज़ करो, जैसे कि दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ का। फिर आते हैं सबसे कम वाला एपर्चर यूज़ करो, आठ, नौ, दस, ग्यारह, इस टाइप का आप एपर्चर यूज़ करो। फिर आते हैं हमारा जो कैमरे का जो लेंस रहता है उसको जब हम फिल्टर लगाते हैं अलग से, मार्केट में बहुत अलग अलग फिल्टर मिलते हैं लेंस के लिए, तो वो फिल्टर लगाना आप छोड़ दो। फिर आते हैं कैमरे को आप ट्राइपॉड पे लगाकर शूट करो या फिर फ़ोटो लो, उससे आपकी फ़ोटो शार्प आएगी। फिर आते हैं हर कैमरे को एक रिमोट दिया रहता है, उस रिमोट का अगर आप इस्तेमाल करेंगे, रिमोट के साथ अगर photography करेंगे तो उसमें भी आपकी फ़ोटो शार्प आ सकती है। फिर आते हैं इमेज स्टेबलाइजेशन और वाइब्रेशन रिडक्शन। इमेज स्टेबलाइजेशन ये कैनन के कैमरे में रहता है, हर लेंस को उसे ऑन रखा करो, और निकॉन को वाइब्रेशन रिडक्शन उसे भी ऑन रखा करो। उससे आपका जो भी हाथ हाथ शेक हो रहा है इमेज स्टेबलाइजेशन या फिर वाइब्रेशन रिडक्शन से वो ख़त्म हो जाएगा, उससे आपकी फ़ोटो शार्प आने लगेगी। फिर आते हैं ऑटो फोकस और मैनुअल फोकस। हर एक लेंस को ऑटो फोकस और मैनुअल फोकस का एक ऑप्शन रहता है, तो बेसिकली हम ऑटो फोकस ही यूज़ करते हैं, लेकिन कभी कभी आप मैनुअल फोकस का भी इस्तेमाल किया करो। अगला पॉइंट है सॉफ्टवेयर। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके फ़ोटो में और ज़्यादा शार्पनेस चाहिए तो आप फोटोशॉप, लाइटरूम या फिर आपके पास जो भी कोई सॉफ्टवेयर है उसमें आप अपनी फ़ोटो शार्प कर सकते हैं। और सबसे लास्ट वाला और बहुत इम्पोर्टेंट ऑप्शन ये है कि आप अपने जब भी आप photography करेंगे तो आप अपनी लेंस को हमेशा क्लीन रखा करो। लेंस क्लीनिंग के लिए अलग से किट आती है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब भी आप photography करेंगे तो आप अपना लेंस क्लीन रखा करो। दोस्तों इस पॉइंट का अगर आप ध्यान रखेंगे तो मेरे ख्याल से आपकी फ़ोटो ज़रूर शार्प आएगी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करना मत भूलना। धन्यवाद।